नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Learn Well चैनल। दोस्तों, मैं आज आपके लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ लेके आया हूं। तो ये है हमारे पास excel to tally रेगुलर। आप ledger master, stock master, advance stock item vouchers with stock, आपका इसमें मल्टीपल स्टॉक का डिटेल भी आप फिल कर सकते हैं और साथ में आपका इसमें ऑर्डर वाइज डिटेल भी आप फिल कर सकते हैं। और इसके थ्रू आप सेल परचेज वगैरह की एंट्री तो ले ही सकते हैं, उसके अलावा आप इसमें ऑर्डर वाउचर्स वगैरह की एंट्री ले सकते हैं और इसमें आपको सारे डिटेल्स मिल जाते हैं जो एक वाउचर में होने चाहिए। और फिर उसके बाद फिर हमारा यहाँ पे भी वही सेम फॉर्मेट का एडवांस अकाउंटिंग वाउचर है और फिर हमारा ऑल इन वन वाउचर है, इसमें आपको एक साथ सारे एंट्रीज लेने के लिए मिल जाते हैं। और फिर हमारा है मल्टी थाउजेंड वाउचर्स, मतलब आपके एक ही वाउचर में कई सारे जब लेज़र रहते हैं तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक साथ कई सारे लेजर्स डेबिट क्रेडिट करने के लिए मिल जाते हैं। तो आज का जो इसमें नई सीट ऐड हुई है दोस्तों, ये है material in out करके। material in out आपका बहुत ही अच्छा चीज़ रहता है tally में। इसमें आप बिना किसी चीज़ को इफ़ेक्ट किए, बिना किसी चीज़ को इफ़ेक्ट पहुंचाए आप material को इधर से उधर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इन कर सकते हैं, आउट कर सकते हैं। और भी बाकी आप लोग जानते ही होंगे जो यूज़ करते हैं तो अलग-अलग तरीके से किस तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये tally में जो आपका रहता है material in out का, जैसे आप यहाँ पे जैसे हम लोग इन्वेंट्री वाउचर में जब चलते हैं तो इन्वेंट्री वाउचर में आपको यहाँ पे दिख जाता है material आउट और material इन करके। तो इसमें आपके स्टॉक आइटम्स आ जाते हैं, क्वांटिटी रेट वगैरह यहाँ पे सेम वैसे ही दिया रहता है सेल इनवॉइस के साथ में जैसा जो एंट्री आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक चीज़ ये दिख जाती है डेस्टिनेशन गोडाउन, आप कौन से गोडाउन से कहाँ पे क्या भेजना चाहते हैं आप ये भी एक्टिवेट करके रख सकते हैं। और साथ में अगर चाहें तो आप स्टॉक आइटम का डिटेल यहाँ पे डाल सकते हैं और वो भी केवल क्वांटिटी रेट वगैरह आप चाहें तो वो भी छोड़ सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा चीज़ रहता है इसमें material in out करने के लिए। आपको अगर बहुत सारे एंट्रीज करने हैं, आपके पास स्टॉक आइटम्स बहुत सारे हैं, जैसे यहाँ पे मेरे पास जो स्टॉक आइटम्स की लिस्ट है, ये जो मेरे लिस्ट बनी हुई है, इसमें आपका स्टॉक आइटम नेम हो गया, बैच है, उसकी क्वांटिटी है, बाकी उसका गोडाउन है, एक्सपायरी डेट वगैरह है, तो इसमें आपकी सारी चीज़ें आ गई हैं। अब इस सारे स्टॉक को हमें उठा के दूसरी जगह कहीं ट्रांसफ़र करना है, या तो हम किसी पार्टी को अगर भेज रहे हैं, जो भी पार्टी है या बनाने के लिए भेज रहे हैं, तो उसके लिए भी हम इसका यूज कर सकते हैं।
तो चलिए इसको इंपोर्ट करके देखते हैं एक बार। तो ये मेरे पास स्टॉक आइटम सारे डिटेल्स यहाँ पे डले हुए हैं और नरेशन में यहाँ पे डल गया है। अगर उसमें आपको कुछ चार्जेस लगते हैं, ट्रांसपोर्टिंग चार्ज, अदर चार्ज और भी कुछ हैं, तो यहाँ पे आप ट्रांसपोर्टिंग चार्ज वगैरह भी आप डाल सकते हैं। और ये हमारा हो गया लेज़र। और भी इसमें आपको सारी डिटेल्स जो है voucher date, voucher number, reference date और रेफरेंस नंबर भी डालने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर देना ज़रूरी रहेगा, इसलिए ज़रूरी रहेगा कि आप यहाँ पे जैसे देख सकते हैं कि हमारे ये one two four one eight वाले इतने सारे जो वाउचर्स एक जगह दिख रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक के सारे स्टॉक आइटम इस पर्टिकुलर एक वाउचर में जाएंगे। उसके बाद फिर नाइनटीन वाले वाउचर में अलग स्टॉक आइटम जाएंगे, फिर हमारे ट्वेंटी वाले वाउचर में, फिर ट्वेंटी वन वाले वाउचर में, ऐसे ऐसे करके जहाँ तक आपके नंबर सेम रहेंगे, सेम नंबर के हिसाब से ये सारे स्टॉक आइटम यहाँ से यहाँ तक उसी पर्टिकुलर एक नंबर में जाएंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट में यहाँ से यहाँ तक, इस तरीके से आप जो भी यहाँ पे इनवॉइस नंबर आपका चेंज होगा उस हिसाब से आपके स्टॉक आइटम भी उसमें ट्रांसफ़र होते जाएंगे। तो इसमें भी हमें कुछ नहीं करना है, आप देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पे बस आपको पेस्ट कर देना है जो भी आपका डेटा है। यहाँ पे आपको पार्टी का नेम या जिसका नाम आपको डालना है यहाँ डाल सकते हैं। यहाँ पे अगर आपके कुछ चार्जेस वगैरह लगाने हैं तो यहाँ पे आप चार्जेस डाल सकते हैं। ये यहाँ पे जो लेज़र नेम लिखा हुआ है ये आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। आपको और कुछ लेज़र नेम डालना है तो ये डाल सकते हैं। तो अब इसको हम लोग जनरेट करेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही मैं जनरेट पे क्लिक करूँगा तो हमारी एंट्री जनरेट होगी और हमारी एंट्री अभी हो रही है एक जुलाई में। यहाँ पे मैंने एक जुलाई 2020 डाल के रखा हुआ है डेट। तो चलिए जनरेट पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही जनरेट पे क्लिक करूँगा तो ये हमारा यहाँ पे जनरेट होके आ जाएगा। ये डेस्कटॉप में ही मेरा ये रेगुलर करके इसमें material out करके जनरेट होके एक्सएमएल फाइल बनेगी। इसको ओके करते हैं, जो कि ये एक्सएमएल फाइल कुछ इस तरीके से दिखती है। इसमें आपके सारे आइटम, सारी चीज़ें आ जाती हैं। अब हमें इसी को tally में लेके जाना रहेगा, तो हम इसका पथ यहाँ से कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी करेंगे, यहाँ से पथ कॉपी हो जाएगा। और ये हमारा जो है ये एक्सएमएल फाइल इंटरनेट एक्सप्लोरर में भी खुली हुई है और उसका हमने पथ कॉपी किया। अब यहाँ पे हम आ जाएंगे, यहाँ पे इंपोर्ट डेटा में यहाँ पे चल के हम उसको पथ पेस्ट करके इंपोर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं हमारा लास्ट डेट एंट्री है एक अप्रैल 2020। अभी हम एक जुलाई 2020 में एंट्री करने वाले हैं। तो यहाँ पे इंपोर्ट डेटा में वाउचर्स में चलेंगे और यहाँ पे वो पथ जो अभी हमने कॉपी किया था उसको हम पेस्ट करेंगे, अल्ट कंट्रोल we करके और इंटर कर देंगे। तो जैसे ही इंटर किया आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा date of last date entry ये एक जुलाई आ चुका है। चल के एक बार चेक कर लेते हैं। मैं यहाँ पे डेट चेंज करता हूँ तो अभी आप देखिए यहाँ पे हमारा जो material out वाला वाउचर है वो आ चुका है और यहाँ पे आप अंदर चल के देख सकते हैं हमारे कौन-कौन से material हमने आउट किए हैं और उसके सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। और आप लास्ट में आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं जो हमने ट्रांजैक्शन चार्ज वगैरह कुछ डाले थे, ट्रांसपोर्टिंग चार्ज डाले थे, अदर चार्ज डाले थे, वो भी हमारे यहाँ पे आ गए हैं। तो बहुत अच्छी तरीके से पहुँच गए यहाँ पे हमारी एंट्री। और आप देख सकते हैं हम रेफरेंस सारा चीज़ उसका रेफरेंस नंबर वगैरह हर चीज़ और गोडाउन हमने जो लिया है गोडाउन आ गया। सेम ऐसे ही आप material in की भी एंट्री कर सकते हैं। बस आपको यहाँ पे material out की जगह में आपका नाम बस वाउचर टाइप चेंज हो जाना है, material in हो जाएगा यहाँ पे। और ये एंट्री आपकी material in में चले जाएगी। और ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं material in dot X M L करके इस बार हमारा वाउचर जनरेट हुआ है। तो अब यहाँ पे जब हम लोग इंपोर्ट डाटा में जाएंगे, वाउचर्स में चलेंगे, तो अब की बार हमें यहाँ पे हमारा बस फाइल का नेम चेंज होगा, यहाँ पे इन होके आएगा और इंटर करते हैं, ये material in वाली भी हमारी एंट्री हो जाती है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारी एंट्री material in वाली भी आ चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप material in और आउट का एंट्री कर सकते हैं और आपकी कितने भी स्टॉक आइटम हो, आप जितने चाहें उतने आप स्टॉक आइटम यहाँ पे डाल सकते हैं। वैसे भी आपको यहाँ पे पाँच हज़ार तक की एंट्रीज करने के लिए मिल जाता है, तो आप एक बार में पाँच हज़ार कर सकते हैं एंट्री, फिर नेक्स्ट टाइम फिर पाँच हज़ार, इस तरीके से आप करके अपना काम बहुत ही फास्ट कर सकते हैं। और इसमें और भी जो चीज़ें हैं बहुत अच्छी चीज़ें दी हुई हैं जिसको आप यूज करके आपका काम बहुत ही ज़्यादा फास्ट कर सकते हैं। और जो भी आपको समय बचे उसमें आप रिपोर्टिंग वगैरह बना के उस पर वर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका मैं लिंक दे रहा हूँ, आप इसको ज़रूर डाउनलोड करिए, बहुत अच्छी फाइल है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।